आज मैं बनाने जा रहे हूं गोवी का पराठा टंडिया आ गई हैं तो गोवी का पराठा बहुत अच्छा लगता है तो चलो शुरू करते हैं आज मेरी रेशिपी अच्छी लगी तो प्लीज मेरे जैन को सब्सक्राइब कर देखिए मैं लेकर आई हूं गोवी और अभी अच्छी से धो करके और कट करके इसको गदु कस कर लूँगी फिर मिलते हैं देखिए को मैंने कद्दू कस कर लिया है और मैं इसमें नमक डाल करके ढख करके रख दूँगी 5 मिनिट के लिए तो देखे मैंने ढग दिया है अब पांस मिनट हो गए हैं कद्दू कस किये हुए गोभी को सूती कपड़ी में डाल कर इसका पानी अच्छे से निकाल देंगे देखिए कुछी इस तरह से इसका पानी निकाल देना है पानी निकालने के बाद खत्व कस्किया को भी कुछी इस तरह से हो जाएगा इसमें डालेंगे अधरप, धनिया, और हरी मिर्च, लसुन, इन सारी चीजों को मिला देंगे साथ में डालेंगे इसमें कसूरी मेथी, हल्दी पाउडर, अज्वाइन, गरम मसाला, भुनाचिरा पाउडर और इसमें मैंने डाला है मैगी मसाला और चाट मसाला अमचूर पाउडर है तो उसको भी आप लोग डाल सकते हैं पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला तो इन सारे चीज़ों को मिक्स कर देना है इधर लगा लेते हैं गेहूं की आटे का डो तो जो कद्दू कस्कीवा पानी निकला था उसको भी डाल देंगे आटे में और मैं डालूंगे एक सी दो चम्मच बेशन उसके साथ डाल देंगे एक सी दो चम्मच मलाई थोड़ा सा धनिया मेरे पास बचा हुआ था और कसूरी में थी रोस्टेट इसका डो लगा पर ढग के रग देंगे 10 मिनट रेष्ट के लिए इधर तवा चड़ा देंगे तवा पर रख देंगे घी तब तक की दनने के लिए 10 मिनट हो गए हैं दो को लगाए हुए इसको अच्छे से मैश कर लेंगे फिर इसका हम बना लेंगे छोटी-छोटी लोई या कुछी इस तरह से देखिए इसमें कद्दुकस किया हुआ गोटी को डाल देंगे और इसको फोल् कोड़ा सा अंटा लगा करके इसकी रोटियां बना लेंगे उस इस तरह से फिरिंट आप लोग बनाएगा जरूरे गोवी का प्राठा खाने बहुत टेश्टी लगता है अभी ठंडियां आ गई हैं तो गोवी का प्राठा खाने का मजा ही कुछ हो रहें तो डाल दिंगे त यू बाइ